पीकेडी नामब्यार भी आप हमारे साथ है राजनीतिक विशलेशक नामब्यार साब आप क्या कहेंगे नमस्कार आप लिटर्स इस नोट गोल्ट इस वाट आइक से देट जो हम दिखते हैं वो नहीं है हमेशा सच नहीं है जो सुनते हैं इससे ज्यादा एक्सपोस होने का कोई कुछ है नहीं बचा नहीं है इसके इसके अंदर यह सिर्फ मुझे लगता नहीं है कि सिर्फ आंटी नैशनल अक्टिविटी है अपना जो प्रिविलेज जो एसन एंपी आपको मिला हुआ है जो कॉंस्टिशन दिया हुआ है जो जनता चुनकर आपको जिस पर्पस के लिए बेजा गया है पार्लमेंट के अंदर उधर जाके अगर आप इस तरह का जो काम करोगे पैसा लेने के लिए करप्शन भी है इसके अंदर हर चीज एक दरफ से जो हम लोग भी पहले बात करते थे वो कहीं ने कहीं एक डौट हमेशा था ये 24 गंडा जो अदानी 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 बोलते थे और मोदी जी को अटैक करने का एक तरीका ढूंड के आइटिक ये पहले से भी लग रहा था है कि कहीं कहीं इसमें कुछ न कुछ डाल में काला है बट मुझे लगता है कि पूरा डाली अभी काला निकल गया एक और बात यह है कि इसमें सबसे जादा important यह है, यह जो network है, international networks जो involved है, चाहे वो Soros हो या Hindenburg हो और बाकी जो है, उन लोगों का और हमारे यह जो so called MPs का बीच में क्या तालूक है? Indian companies का तो चलो मान लेते हैं कि दर्शन हीरा नंदानी ने तो अपने पूरा किताब खूल के लिख दिया है, अब मौवा मौवा इतना को ओपर TMC क्या कारवाई करेगा? या TMC इसके ओपर इतना छुप रहने की जगल, खल सुबे क्या कारवाई होगा? यह हमें देखने वाला है लोग सबा स्पीकर क्या करेगा? किस तरह का एंकोईरी होगा? CBA एंकोईरी जो लास्ट बंदे तक पहुंचने के लिए? मीडिया के अंदर से किस किस तरह के लोगों ने चाहिए अच्छा हो बुरा हो? मैं समझता हूँ कि I always maintained that it was not just about Adani as a company. If Adani as a company कुछ गलत किया होगा त but it was not just on Indian, it was more of like attacking an Indian economy. And the route which they have chosen to attack Prime Minister Narendra Modi, उसके लिए एक गुजराती connection ले लिया और एक contemporaries है, यह सब चीज़ बता के लोगों ने किया हुआ है. आज भी Rahul Gandhi ने तिलंगा ना में Adani का नाम ले रहे थे. I think इसमें Rahul Gandhi का भी Darshan Hiran Adani का, जो SWAN अफिडविट में, उसमें भी Rahul Gandhi का भी नाम है. मुझे लगता है कि जो जिसको हम सोचते थे कि यार यह हमारी गौरव है, यह हमारे देश के लिए, देश का opposition parties में अच्छा बोलने वाला लोग है, यह लोग है, बट क्या निकल कर आया? And मुझे ने लगता है कि आभी एक सेकंड भी मोवा मोयतरों को Markbos के ले शेह लेए.